घर के अंदर living room को खूपसूरत और आकरशक बनाने के लिए गमले में लगाए जाने वाले इंडोर पौधव का चुनाव सबसे अच्छा है। पौधे लगाने से घर सुंदर, हरा भरा और स्वच रहता है। इस वीडियो में हम आपको कुछ सर्वश्रेष्ट इंडोर प्लांट्स के बारे में बताएंगे जिन्हें आप घर के अंदर living room, bedroom या हर एक कमरे में लगा सकते हैं। आईए जानते हैं, bedroom में लगाए जाने वाले based इंडोर प्लांट्स के बारे में। वीपिंग फिग चमकदार पत्तियों वाला पौधा है, जो अपने आसपास की हवा को शुद्ध करता है। इसे घर के कमरे में सूरज की कम रोश्नी के साथ उगाया जा सकता है। फिलोडेंड्रोन एक सुंदर पत्तियों वाला हाउस प्लांट है, इस पौधे की पत्तिया चमकदार दिल के आकार की लेकिन आकार में बड़ी होती है। इसे आप घर के किसी भी कोने में रख सकते हैं। पोथोस घर के हर कमरे के लिए एक अच्छा इंडोर प्लांट है, इसे ज्यादा तर लिविंग रूम में रखा जाता है। पोथोस पौधे के गमलों को हैंगिंग बास्केट में या बुक्षिल्फ के पास नटका सकते हैं। जर्बेरा देजी एक खूपसूरत पौधा है जो अपने आसपास की हवाओं को साफ करता है। जर्बेरा देजी के फूल पीले, सफेद और नारंधी रंग के होते हैं। स्नेक प्लांट स्नेक प्लांट रात में कार्बन डाइकसाइड अवशोशत करते हैं और यहां एलरजी के खिलाफ प्रभावी है। आप इस पौधे को घर के किसी भी कमरे में लगा सकते हैं। रबर प्लांट बहुत सारे गुरों वाला पौधा है, जो बहुत सुंदर दिखता है, और कार्बन डाइकसाइड और अन्य वॉलटाइल ओग्यानिक कमपाउन को भी हटाता है। कम रोशनी में भी रबर प्लांट की ग्रोथ अच्छी होती है। जेड-जेड प्लांट जेड-जेड प्लांट चमपदार हरी पत्तियों वाला हाउस प्लांट है, जिसे आप बेडरूम या किसी भी कमरे में कम रोशनी में आसानी से रख सकते हैं। एलोवेरा एलोवेरा ऐसा पौधा है, जो आमतोर पर हर घरों में पाया जाता है, इसमें एंटिबैक्टिरियल और एंटिवाइरल गुर होते हैं। आप इसे घर के अंदर किसी भी कमरे में लगा सकते हैं। पीस लिली का पौधा एक अच्छा हाउस प्लांट है, ये आसपास की हवाओं को साफ करता है, ये जहरीली गैसों को तोड़ने और बेशर करने में बहुत अच्छा है। आप पीस लिली को घर के किसी भी कमरे में लगा सकते हैं। स्पाइडर प्लांट हवाओं को साफ करता है, और तनाव दूर करता है। स्पाइडर प्लांट को टेबल पर सजा सकते हैं, या हैंडिंग बास्केट पर पौधे को लगा कर अपने घर को सुन्दर बना सकते हैं। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हूँ तो कृपया इसे अपने दोस्तों के साथ शेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूली। धन्यवाद।